एक मोबाइल 1500 में खरीदना था या 350 रुपीस का अग्रिम भुगतान मतलब डाउन पेमेंट करके और 400 रुपए के तीन इंस्टॉलमेंट में लिया जा सकता है। साधारण ब्याज की दर क्या है? या तो आप 1500 रुपए का नगद में खरीद लो, पूरा 1500 रुपए दे दो, या फिर वो बोल रहे हैं कि अगर 1500 रुपए का नहीं खरीद सकते हो तो 1500 रुपए में से आप 350 का डाउन पेमेंट कर दो। तो अगर 350 का आप डाउन पेमेंट कर दोगे तो हमारे पास कितना बचेगा? 500 में से 300 गया और 50 गया तो हमारे पास 1150 रुपए बचेंगे। बोलो हाँ या ना, है ना। अब हम इस 1150 को इंस्टॉलमेंट में लेंगे। तो मैंने आपसे कहा था कि रेट ऑफ इंटरेस्ट का अपना रूल होता है कि simple interest into hundred divided by principal into time. तो देखिए हम यहां पे एक चीज सोचेंगे, आप यहां पे 400 रुपए की तीन इंस्टॉलमेंट दे रहे हो, 400 रुपए की तीन इंस्टॉलमेंट दे रहे हो, यानी आप यहां पे 1200 रुपए दे रहे हो, प्लस आप 350 रुपए का डाउन पेमेंट कर रहे हो, तो टोटल आप 1550 रुपए दे रहे हो। क्या मोबाइल अगर इकट्ठा ले लोगे तो 1500 का, और अगर आप 350 का डाउन पेमेंट करोगे, 400 की तीन इंस्टॉलमेंट्स लोगे, है ना, तो 400 की तीन इंस्टॉलमेंट मतलब 1200 और 350 का डाउन पेमेंट मतलब मोबाइल आपको 1550 का पड़ रहा है, जबकि मोबाइल है कितने का, 1500 का। तो आप 50 रुपए यहाँ पे इंटरेस्ट दे रहे हो, ये 100 हो जाएगा। प्रिंसिपल अभी हम निकालते हैं, और यहां पे आपसे कहा है कि ईयरली, मैंने आपसे कहा था कि क्वेश्चन अगर मंथ में है तो हम एक वन बाई ट्वेल्व रखते हैं, और अगर ईयर में है तो हम यहां पे वन रखते हैं, तो मल्टीप्लाई बाय वन। अब केवल आपको बस एक ही चीज कैलकुलेट करनी है कि यहां पे प्रिंसिपल क्या आएगा, मूलधन यहां पे क्या आएगा, ये हमें निकालना है। ठीक है जी। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, कैसे निकालेंगे। तो सोचिए, पहले आप डबल वन फाइव जीरो पे इंटरेस्ट दोगे, फिर इसमें से 400 की ईएमआई चली जाएगी, है ना, 400 की ईएमआई चली जाएगी तो आपके पास 750 बचेगा। फिर इसमें से 400 की ईएमआई चली जाएगी, है ना, इतने की ईएमआई चली जाएगी, और आखिरी में आपके पास 350 बचेगा। फिर इंटरेस्ट जुड़ के और 400 हो जाएगा, है ना, फिर इंटरेस्ट जुड़ेगा और 400 की ईएमआई देकर और तीन ईएमआई में आपका काम खत्म हो जाएगा। तो आप मुझे बताओ कि पहले आपने डबल वन फाइव जीरो पर इंटरेस्ट दिया, फिर आपने 750 पर इंटरेस्ट दिया, फिर आपने 350 पर इंटरेस्ट दिया, तो सबको जरा जोड़ना, ये बनेगा आपका सात तीन दस मतलब हजार इक्कीस सौ पचास। आपने टोटल 2150 पर इंटरेस्ट दिया है इस पूरे समय में, सॉरी 2250।
सात तीन दस ग्यारह, बाईस सौ पचास, बाईस सौ पचास पे आपने टोटल इंटरेस्ट पे करा है। तो इस डबल टू फाइव जीरो को यहां रखोगे और अब आप इसको बिंदास कैलकुलेट कर लोगे तो आपके जीरो से जीरो चला जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी फाइव से ये नाइन हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव से ये टू हो जाएगा, इसके अलावा आपके पास बचेगा ट्वेंटी अपॉन नाइन, और ट्वेंटी अपॉन नाइन को क्या लिख सकते हैं, नाइन टू जा एटीन, और बचेगा आपका टू बाय नाइन, तो two two by nine, C is the right answer.